हालो डिया स्टुडेंट कैसे हो बच्चो एक दर फर्सक्लास वालकम तो अल अफ यू अवर ब्यूटिफुल चैनल मॉडुलस इंस्टिटूट आज हम लोग डिसक्स करने वाले यूनित तेस्ट 5 पेपर सॉल्यूशन स्टैंडर्ट वाल सब्जेक्ट फिजिक्स जिसमें चै चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नीचे दिएगे बेल आइकन को प्लिक करें ताकि जैसे हम लोग और भी सब्जेक्ट के पेपर सॉल्यूशन अप्लोड करें तो आपको नौटिफिकेशन मिल जाएगी ठीक है ना चलिए फिर ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए है पेपर सॉल्यूशन के और बढ़ते हैं सेक्शन ये में आपको 9 mcq दिए हुए इसका आपको सॉल्यूशन लेखना है मैं आपको सॉल्यूशन भी बता देता हूं चैक है और सेक्शन वी में दो मांक्स के चार्ड वेश्टन दिए हुए हैं ठीक है वैसे आपको इसमें से आपको पांच वेश्टन लिखने हैं और चार्ड मांक्स के दो कुष्टन है ठीक है अगे बढ़ते हैं हम लोग mcq1 in a lcr circuit capacitor is changed from c2 to c for the resonant frequency to remain unchanged the inductance should be changed from l2 तो क्या होगा किस तरीके से होगा आप देख सकते हैं ठीक है ना resonant frequency अगर constant है तो फिर दोनों के equate कर दीजिए resonant frequency का formula होगा 1 by square root of l into c दोनों के equate कर दीजिए ता answer बिल जाएगा 4 in ac given by i is equal to 50 cos 100 t plus 45 ampere the value of rms क्या होगा maximum divided by root 2 तो 50 divided by root 2 आगे बढ़िए question number 3 में यार इक्दम ये तो simple है यार बालतुसा question होगा है या साम लोग बोल सकते ठीक है ना इक्दम इसी होगा है okay चर्ट नम्म sorry question number 4 देखिए if r and l do not a resistance and respectively which of the following has a dimension of time help by r देख सकते हैं किस तरीके सोगा और आपके दिवाग में और भी कही सारे question आते हैं सरक कैसे होगा detail solution देखना या फिर detail में सारे topic पढ़ने है तो description box box में link given है playlist के ठीक है आप playlist में जाके देख सकते हो वह chapter number 3 से लेके चैप्टर नंबर 14 और 1 और 2 को revise किया गया है ठीक है मतलब चैप्टर नंबर 1 से लेके 14 तर के सारे detail sorry playlist दी हुई है और वहां पर जाके आप lecture देख सकते हो पूरे lecture return कर सकते हो one one by one अच्छे टॉपिक भी समझ सकते हो ठीक है जो बच्चे लाइव है पहली बार देख रहे है जल्दी से YouTube चैनल को like करिए ठीक है और वीडियो को पसंद आए तो लाइक और शेर करना रहे है question no.5 में answer आएगा e cross b question no.6 देखिए the dimensional formula of mu not into epsilon not means one upon c square c मतलब के बढ़ी speed of light है तो मुचका dimensional formula होगा फिर answer आएगा L raise to minus 2 T raise to 2 ठीक है देख सकते है आप को कल लेंध क्या हो किसकी ज्यादा होगी अब आपको पता होगा कि किसका प्रेटिव इंडिक्स ज्यादा होगा ठीक है एनर इस लेस देडिन होगा क्यों होगा तो आप देख सकते हों फोर डिवेशन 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 इस इस एक्वल two reflective index minus one in two फ्रिजर में ठीक है इस तरह किसे फार्मूल आगा जिसका minimum शोगा मैक्सिमुम डेवेशन उगा जिसका मैक्सिमुम डेवेशन होगा उसके लिए रिप्रेटिव इंडेक्स ज्यादा होगा तो आप देख सकते हो कि जब वाइड लाइट किसी पृजम के ओपर इंसिडेंट नहीं के तो हूगी तो वह सात फिरंबों में डी वाइड होग जल्दी नजदिक मतलब कि जिसका डिविशन जाता होगा वो नजदिक को इंसाइड करेगी तो फिर नजदिक नजदिक कॉंसर एक की जगह पे रुख जाएगी ठीक है ना फोकल लेंथ कम होगी सब्सक्राइब करना है तो पहले आपको किसे कहते हैं उसके बाद फॉर्मोला करना है Q1. Due to which reason the energy loss q2, sorry 2 occurs in the actual transformer क्यो होगा? Plux leakage, resistance of the winding, any currents and stresses, okay Q11. An object is placed at 10, 5, it is do not the way but of course if solve करने से पूसिब 5 cm के लिए, okay, मतलब कि यह आपको इपको इप देखना है Q1. Solution जुद तो दिया हुआ हुआ है, वह आपको देखना है इमेज इज देखे, विमेज दिस्टंस क्या है, greater than 0 means positive है, positive मतलब कि behind a mirror means क्या होगा, virtuelle image होगी, और virtuelle के साथ, इरेक्टेर होगी, आप देख सकते है, magnification क्या होगी? greater than 0. Q1 क्या होगा, ग्रेक्टर देख सकते हैं, 1 upon F is equal to 1 upon F1, plus 1 upon F2, आप देख सकते हैं, तो आपको सॉलियोशन पीडियेप चाहिए तो दिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो आप वहाँ से जागा है कि इसका सॉलियोशन पीडियर भी आप देख सकते हो 15 जो है 15 16 77 में ही है बट यहां पर आपको वन पाइवन एक एक वेशन दिया हुआ है ठीक है बट यह तीनों के तीनों साथ में होगे ठीक है उसी तरह के से आप चार मार्स प्रिजम एंगल प्रिजम एक्वेशन डिराइख करना एकड़म एजी है तो इसका सॉलिशन नहीं दिखाया गया है ठीक हम लोग क्वेशन नाइंटीन देखेगे लिए सर्कीट कनेक्टेट टू वेरियेबल फ्रिक्वेंसी 234 वोल्ट सोर्स है रस इक्वाल हो दिया है सी दिया है आर दिया है तो फॉस्ट क्वेशन है कि दिनों साथ में पूछ गए लास्ट आंसर देख लिए आपका लास्ट आंसर इतना होगा क्लियर हो चुका है कोई डाउट नहीं होगा और आप लोग उन्हें काफे टाइम दिया उसके लिए थेंक्यों सो मच जय है जय बारे